बड़ी खुशखबरी रॉयल इन्फील्ड अगले साल लॉंच करने जा रही है 250 CC वाली सबसे सस्ती क्लासिक बाइक जी हाँ दोस्तो रॉयल इन्फील्ड के लवर्स के लिए ये सबसे बड़ी खुशखबरी है तो बस इसी खुशी के लिए एक लाइक तो बनता है बॉस खैर हमने आपको पहले भी एक वीडियो में रॉयल इन्फील्ड की आने वाली बाइक क्लासिक 250 के बारे में बताया था नहीं देखा तो आई बटन पर देख सकते हैं जिससे आपको बहुत सारी जानकारी वहाँ से भी मिल जाएगी साथी आप ऐसे ही शांदार वीडियोज हर रोज देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल NJ Hindi को सब्सक्राइब करके बेल गाइकन भी दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें बात करें भारत में आने वाली रॉयल इंफिल्ड क्लासिक 250 की तो इसमें आपको कई सारे नए शांदार फीचर्स देखने को मिलेंगे जो की बाकी की क्लासिक बाइक्स में नहीं देखने को मिलते हैं बात करें Royal Enfield Classic 250 के एंजिन की तो इसमें 250 CC वाला दमदार एंजिन देखने को मिलेगा मीडिया से मिली जानकारी के अउसार कंपनी अब 14 नई बाइक्स पर काम कर रही है जिसे अगले साल के खत्म होने तक बाजार में ला दिया जाएगा अगर देखा जाए Royal Enfield 250 के फीचर्स के बारे में तो इसमें नए alloy wheels, wind deflector और नए design के tail lamp, grab rail, fuel tank और नए exhaust देखने को मिल सकते हैं बात करें कीमत की तो Royal Enfield 250 की शुरुआती कीमत महज एक लाख रुपए के करीब हो सकती है जो कि आम युबाओं के लिए कोई बड़ी बात नहीं है कारण इस कीमत में आज के दौर में एक normal sports bike आ जाती है तो आप अंदाजा लगा ही सकते हैं बात की जाए launch date की तो कंपनी का कहना है कि हम 250 CC वाली इस bike को अगले साल के मद्ध में launch कर सकते हैं और launch होते ही classic 250 का सीधा मुकाबला होगा बजाज Dominar 250, BS6 Yamaha FZ25 और Husq वरना Swart Plane 250 से होगा हमें पता है इस वीडियो को देखने के बाद आपको काफी अच्छा लग रहा होगा तो बस तेरी ना करके इस वीडियो को जादा से जाद अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि आने वाली 250 CC वाली bike का इंतजार सबको रहे Thank you very much